आइए दोस्तों बात करते हैं आज उन्नीस मार्च दो हज़ार बीस गुरुवार के मुख्य समाचार और today breaking news के इस वीडियो में अपन जानेंगे आज देश भर की headlines news पर नजर डालेंगे। पहला अपडेट आप देख पा रहे कि एक रुपए में थर्मल स्क्रीनिंग के जरिए अब आप बुखार की जांच करवा पाओगे। भारतीय रेलवे यानी कि इंडियन रेलवे की तरफ से उन्नीस रेलवे स्टेशनों पर यह नई सुविधा शुरू कर दी गई है। जी हाँ दोस्तों, आपको पता होगा हमारे देश में चीन से शुरू हुए उस मसले के मामले बढ़ते जा रहे हैं और इसी को देखते हुए भारतीय रेलवे ने स्टेशनों पर यात्रियों के लिए थर्मल स्क्रीनिंग की व्यवस्था की है और जिससे रेल यात्री मात्र एक रुपए देकर बुखार की जांच वगैरह करवा पाएंगे। और इसके अलावा भी रेलवे स्टेशनों पर साफ सफाई का विशेष ध्यान रखा जा रहा है। हालांकि ये सुविधा फिलहाल मुंबई के उन्नीस रेलवे स्टेशनों पर शुरू हुई है और धीरे धीरे इसे पूरे देश में लागू करने की प्लानिंग है रेलवे की। और अगला अपडेट है दोस्तों, अगर आप पेटीएम चलाते हैं तो यहाँ पर पेटीएम को लेकर दो अच्छी खबरें आ रही हैं सभी पेटीएम यूजर्स के लिए। पहले तो देख पा रहे होंगे कि पेटीएम बेचेगी अब स्वास्थ्य, जीवन और वाहन बीमा। इरडा से इसको ब्रोकरेज लाइसेंस भी मिल चुका है। यानी कि दोस्तों अब अगर आप इंश्योरेंस पॉलिसी लेना चाहते हैं ना तो अपने मोबाइल फोन से सिंगल क्लिक पर ले पाओगे, क्योंकि पेटीएम की सहायक कंपनी पेटीएम इंश्योरेंस ब्रोकिंग ने इरडा यानी कि दोस्तों insurance regulatory and authority of India जो है उससे ब्रोकरेज लाइसेंस हासिल कर लिया है। और बहुत जल्द ही अब आप अपने मोबाइल फोन से अपनी कार, बाइक वगैरह के लिए और खुद के लिए हेल्थ इंश्योरेंस वगैरह भी ले पाएंगे। यानी कि अब आपको L I C policy के जैसे कहीं ऑफिस वगैरह में जाने की जरूरत नहीं रहेगी, आप अपने मोबाइल से इंश्योरेंस पॉलिसी खरीद पाएंगे। इसके अलावा भी पेटीएम यूजर्स के लिए एक और अच्छा अपडेट ये है जिसका सीधा फायदा करोड़ों ग्राहकों को मिलेगा। तो दरअसल बात कुछ यूं है कि वीजा वर्चुअल डेबिट कार्ड जो होते हैं ना वो अपने ग्राहकों को सभी मर्चेंट कार्ड पर पेमेंट करने की सुविधा देंगे। कंपनी ने कह दिया कि पहली बार Bank के ग्राहक अपना वीजा डेबिट कार्ड का प्रयोग इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन के लिए करवाएंगे और पेटीएम पेमेंट्स Bank खुद इस तरह का कार्ड जारी करने जा रहा है जिससे कि आप इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन कर पाएंगे। यानी कि फॉरेन में भी अगर आप घूमने जाते हैं तो वही डेबिट कार्ड, ए टी एम card आपका फॉरेन ट्रांजेक्शन के लिए भी काम आ जाएगा। अच्छा, अगला अपडेट आ रहा है पी पी एफ सुकन्या समृद्धि स्कीम में पैसा लगाने वालों के लिए बड़ी खबर है, एक अप्रैल से ही मुनाफा घट सकता है। तो दरअसल बात कुछ यूं है कि सरकार जो है वो आगामी तिमाही में छोटी बचत योजनाएं, स्मॉल सेविंग स्कीम्स के ऊपर ब्याज दरों में कटौती करने पर विचार कर रही है। सूत्रों ने बात की जानकारी दी और ऐसा माना जा रहा है कि इससे रिजर्व Bank यानी कि आर बी आई की मौद्रिक समीक्षा नीति दरों को घटाने का रास्ता साफ होगा। अब देखते हैं, हालांकि ये कोई ऑफिशियल अपडेट नहीं है, सरकार की तरफ से रेटें कम की जाती हैं, बढ़ाई जाती हैं, जो भी अपडेट आएगा हम आपको बताते रहेंगे। फिलहाल अगला अपडेट देख पा रहे होंगे कि ई एस ओ पी पर पांच साल तक टैक्स में छूट मिलेगी और स्टार्टअप्स को इसका फायदा मिलेगा। जी हाँ, मतलब ये कि एम्प्लॉय स्टॉक ओनरशिप प्लान्स पर अब इनकम टैक्स भुगतान के लिए पांच साल तक या कंपनी छोड़ने तक प्रस्तावित किया गया और तब तक आपको टैक्स जमा नहीं कराना पड़ेगा। तो दरअसल सरकार का मकसद कुछ यूं है दोस्तों कि हमारे जो देश के नए युवा हैं, स्टार्टअप हैं, जो किसी तरह के नए नए आइडियाज, इनोवेटिव आइडियाज पर अपना कोई business, कारोबार, काम धंधा शुरू करते हैं ना, तो उनके ऊपर टैक्स का बोझ कम करने के लिए इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से ये प्लानिंग है। ज्यादा जानकारी देख सकते हैं और इसके बारे में आप। अगला अपडेट आ रहा है दोस्तों, सरकार का एक और बड़ा फैसला है, पचहत्तर करोड़ लोगों को बड़ा तोहफा दिया। पी डी एस से एक बार में ले सकेंगे छह महीने का राशन। जहां केंद्रीय मंत्री रामविलास पासवान ने बुधवार को कहा कि पिचहत्तर करोड़ बेनिफिशियरी पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम यानी कि पी डी एस के तहत एक बार में छह महीने का राशन ले सकते हैं। फिलहाल पी डी एस के जरिए बेनिफिशियरी को अधिकतम दो महीने का ही राशन एडवांस में लेने की सुविधा है। तो सरकार ने इसको चार महीने और बढ़ा दिया और अब आप सिक्स मंथ का एडवांस में राशन वगैरह ले पाएंगे। केंद्र सरकार ने राज्य सरकारों को इसको लेकर एडवाइजरी भी जारी कर दी है। तो दरअसल चीन में चल रहे उस मसले को लेकर ही सरकार ने ये प्लानिंग शुरू की है। अच्छा, अगला अपडेट देख पा रहे पी एफ पेंशन भोगी अब पूरे साल कभी भी जीवन प्रमाण पत्र ऑनलाइन जमा कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आपका भी पी एफ खाता और पी एफ खाते के तहत पेंशन आती है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो बूढ़े दादा दादी मम्मी पापा आपके हैं, उनके अगर पी एफ खाते में पेंशन आती है ना, तो आपको पता होगा दोस्तों कि हर साल बैंकिंग रूल्स के अकॉर्डिंग लाइफ सर्टिफिकेट यानी कि जीवन प्रमाण पत्र जमा करवाना पड़ता है, जिससे कि बैंकों को या पेंशन प्रोवाइडर्स को ये पता चले कि हाँ फला बंदा अभी भी जिंदा है और उसको पेंशन देनी है। तो दोस्तों अब वो लाइफ सर्टिफिकेट जो है वो पूरे साल कभी भी जमा कर पाएंगे, वो भी आप घर बैठे ही। इतने दिनों Bank ब्रांच में जाना पड़ता था तो उस प्रॉब्लम को भी खत्म कर दिया और ऑनलाइन इस प्रक्रिया को आसान कर दिया। अच्छा, अगला अपडेट देख पा रहे होंगे कि अब रुकेंगे रेल एक्सीडेंट, जान माल का नुकसान भी नहीं होगा। रेल मंत्री ने इसके पीछे एक बड़ी वजह बताई है। दरअसल बात कुछ यूं है कि रेलवे हादसों को रोकने के लिए भारतीय रेलवे एक नई पहल शुरू करने जा रहा है और अब ऐसे रेलवे कोच का निर्माण किया जा रहा है जिससे कि गंभीर नुकसान की संभावना बहुत कम हो जाएगी। इस सिलसिले में उन्होंने राज्यसभा में अपने भाषण का वीडियो भी शेयर किया और इसके बारे में जानकारी भी दी है। तो ये भारतीय रेलवे की एक नई प्लानिंग है, रेलवे कोचों को और एडवांस और टेक्नोलॉजी वाले बनाए जा रहे हैं। इसके अलावा अगला अपडेट देख पा रहे होंगे कि भारतीय टूरिस्ट भूटान में भरेंगे एक हजार रुपए का सस्टेनेबल डेवलपमेंट टैक्स। जी हां दोस्तों, भूटान जाने वाले भारतीय, बांग्लादेशी और मालदीव के पर्यटकों को अब एक हजार रुपए टैक्स भरना पड़ेगा और ये टैक्स सस्टेनेबल डेवलपमेंट टैक्स के नाम से जाना जाएगा। भूटान आने वाले कई पर्यटकों द्वारा कानून और व्यवस्था संबंधित समस्याएं खड़ी करने और स्थानीय रीति रिवाजों और परंपराओं के प्रति अशिष्ट होने के चलते ये टैक्स लागू किया गया। हर साल तकरीबन दो लाख भारतीय पर्यटक भूटान जाते हैं, तो ये भूटान गवर्नमेंट को एक्स्ट्रा इनकम हो जाएगी इसके जरिए। और साथ ही नेक्स्ट अपडेट देख पा रहे कि जल्द ही स्वास्थ्य बीमा में भी आपको निश्चित रिटर्न मिलेगा। इरडा ने इसको लेकर एक नई कमेटी बना दी है। जी हाँ, इंश्योरेंस को लेकर एक बड़ा अपडेट है दोस्तों। पर्सनल फाइनेंस के तहत आप देख सकते हैं कि आने वाले समय में आपको हेल्थ इंश्योरेंस पर यानी स्वास्थ्य बीमा पर एक निश्चित रिटर्न भी मिल सकता है। दरअसल बीमा विनियामक एवं विकास प्राधिकरण इरडा जो है ना वो क्षतिपूर्ति आधारित स्वास्थ्य बीमा लाने पर विचार कर रहा है और इरडा ने एक सर्कुलर जारी करके भी कहा कि उसने क्षतिपूर्ति आधारित स्वास्थ्य बीमा पर विचार करने के लिए एक नौ सदस्यीय कमेटी का भी गठन किया है। और ऐसे में दोस्तों अब आपको बहुत जल्द इंश्योरेंस देने वाली कंपनियों से ही कुछ ऐसी नई इंश्योरेंस पॉलिसीज देखने को मिलेगी जिनके ऊपर आपको मंथली रिटर्न भी मिलता रहेगा। चलिए अगली कुछ खबरों में आपको बताते हैं दोस्तों चाइना में शुरू हुए उस मसले को लेकर क्या अपडेट चल रहे हैं। तो देख सकते हैं कि भारतीय वैज्ञानिकों ने प्राकृतिक उत्पादों से सस्ता हैंड सैनिटाइजर बनाया, जहां इसी के इन्फेक्शन यानी संक्रमण को रोकने के लिए बाजार में बेची जा रही नकली सामग्रियों की खबरों के बीच सैनिटाइजर जैसे उत्पादों की मांग भी बढ़ गई है। और इसे देखते हुए हिमाचल प्रदेश के पालमपुर में स्थित हिमालय जैव संपदा प्रौद्योगिकी संस्थान के वैज्ञानिकों ने एक नया हैंड सैनिटाइजर विकसित किया, ज्यादा जानकारी आप देख सकते हैं और कुल मिलाकर के ये कम दाम में मिल पाएगा। इसके अलावा दोस्तों अमेरिकी सरकार ने इसको लेकर एक बड़ा फैसला लिया और वो ये कि जल्द ही नागरिकों को चौहत्तर हजार रुपए का चेक देगी। जहां अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने बड़ा राहत पैकेज देने का ऐलान किया और इसके तहत दोस्तों राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप और ट्रेजरी सेक्रेटरी स्टीवन मेनुचिन ने मंगलवार को अमेरिकी वयस्कों को एक हजार अमेरिकी डॉलर यानी तकरीबन चौहत्तर हजार रुपए तक के चेक भेजने का प्रस्ताव दिया, जिससे कि वो अपनी हेल्थ बॉडी चेकअप वगैरह कर पाएंगे और इस इन्फेक्शन से हुए नुकसान को भरपाई कर पाएंगे। अब दोस्तों ये अमेरिकी सरकार जब ऐसा कर रही है ना, तो इसी कड़ी में भारत सरकार भी इस तरह की कोई स्कीम लागू कर सकती है जिसके तहत आपको सीधे Bank खाते में पैसे भेजे जा सकते हैं। हालांकि ऑफिशियल इसको लेकर कोई अपडेट नहीं है, लेकिन अगर सरकार ये स्कीम लागू करती है तो इसको बोला जाता है दोस्तों यू बी आई यानी कि यूनिवर्सल बेसिक इनकम। और इसके तहत हर उन लोगों को कुछ राशि हर महीने सरकार Bank खाते में भेजती है जिसे बेसिक इनकम स्कीम के तहत भेजा जाता है। अब देखते हैं कि भारत सरकार इस योजना को लागू करती है या नहीं। फिलहाल अगला अपडेट देख पाएंगे कि इसी की वजह से भारतीय रेलवे ने सौ से भी ज्यादा ट्रेनों को कैंसिल कर दिया। अगर आप रेल यात्रा करने का प्लानिंग बना रहे हैं तो आप इंडियन रेलवे के ऑफिशियल वेब पोर्टल पर जरूर अपना ट्रेन का स्टेटस चेक कर लें। अच्छा, साथ ही नेक्स्ट अपडेट है कि दुनिया की सबसे बड़ी होटल चेन ने दस हजार कर्मचारियों को बिना सैलरी ही छुट्टी पर भेज दिया। तो बात कुछ यूं है दोस्तों की पूरी दुनिया में जो ये मसला चल रहा है ना, इसके चलते पर्यटक इंडस्ट्री पर बहुत बुरा असर देखने को मिला है। लोग बागों ने यात्रा करना बंद कर दिया, फॉरेन ट्रिप भी कैंसिल कर रहे हैं लोग बाग, और इसी के चलते होटल business भी ठप पड़ने लगा। और मेरियट ने लगभग अपने सभी लेवल के कर्मचारियों को छुट्टी पर भेज दिया। ये भी दुनिया की सबसे बड़ी होटल है, चेन मेरियट इंटरनेशनल होटल है। अब आप अंदाजा लगा सकते हैं दोस्तों कि इससे पूरी दुनिया की इकोनॉमी यानी अर्थव्यवस्था पर कितना गहरा असर पड़ रहा होगा। इसके अलावा भारत सरकार का एक फैसला है कि जर्मनी से दस लाख जांच किट मंगाई जाएंगी। जहां सरकार बहुत जल्दी देश के सभी मेडिकल कॉलेजों और सरकारी लैब में इसकी टेस्टिंग की सुविधा शुरू कर सकती है और इसके अलावा मान्यता प्राप्त निजी लैब को भी जल्द ही टेस्ट शुरू करने की अनुमति मिल सकती है। इसके लिए सरकार ने जर्मनी से दस लाख जांच किट, टेस्टिंग किट मंगाने का ऑर्डर भी दे दिया, जो बहुत जल्द आ जाएंगे और भारत में इस तरह की सुविधाएं आपको मिलने लगेगी। अच्छा, अगला अपडेट देख पा रहे कि चौदह दिनों तक आइसोलेशन में रहेंगे भारत से लौटे दक्षिण अफ्रीकी क्रिकेटर। ये भी एक बड़ा फैसला है ताकि उनको जांच हो सके अच्छे से और उनके शरीर में अगर ऐसा कोई इन्फेक्शन वगैरह हो तो उसको खत्म किया जा सके। इसके अलावा बिहार सरकार ने भी बड़ा फैसला लिया है, मॉल, जिम ये सारी चीजें तो बंद हो चुकी है, सिनेमा हॉल्स वगैरह। इसके अलावा अगर इलाज के दौरान ऐसा कोई मरीज भाग जाता है ना तो उसको अब जेल की सजा होगी, ये भी बिहार सरकार का कहना है। अच्छा, अगला अपडेट देख पा रहे भारत के लिए बड़े ही गौरव की बात है दोस्तों कि दुनिया के सबसे तेजी से बढ़ते दस शहरों में तीन शहर केरल से भी शामिल है, यानी कि हमारे भारत के ही है वो। इकोनॉमिस्ट रैंकिंग की सर्वे में इस बात का खुलासा हुआ, केरल के मलप्पुरम, कोझिकोड और कोल्लम शहर जो है वो दुनिया के सबसे तेजी से बढ़ते हैं हाईएस्ट डेवलपिंग सिटीज के अंदर आ चुके हैं। भारत से किसी और शहर को इस सूची के टॉप टेन में लिस्ट में जगह नहीं मिली है। अच्छा, अगला अपडेट देख पा रहा हूं कि यू ए ई ने पेश किया पांच साल का मल्टीपल एंट्री वीजा, सभी टूरिस्ट को इसका फायदा मिलेगा।
जहां अगर आप संयुक्त अरब अमीरात में छुट्टियां मनाने के लिए जा रहे हैं, सोच रहे हैं दुबई वगैरह, तो आपके लिए अच्छी खबर यह है दोस्तों कि यू ए ई ने सभी देशों के नागरिकों के लिए पांच साल का मल्टीपल एंट्री वीजा जारी करने का ऐलान कर दिया। यानी कि एक बार ये वीजा पाने के बाद आप पांच साल तक कितनी भी बार दुबई जा सकेंगे, आ सकेंगे, बार बार आपको नया वीजा रिन्यू वगैरह करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अभी तक सिर्फ थर्टी डेज या नाइन्टी डेज का ही वीजा मिलता था, लेकिन अब दोस्तों पांच साल तक का वीजा आप ले पाएंगे। अच्छा, अगला अपडेट देख पा रहे होंगे कि सराफा बाजार में सोने चांदी के रेट को लेकर दो वजहों से सोना आज तीन सौ रुपए ज्यादा महंगा हुआ। सराफा बाजार में सोने की रेट तीन सौ ग्यारह रुपए बढ़ी और उसके बाद सोना उनतालीस हजार नौ सौ तीस रुपए प्रति दस ग्राम पर बंद हो गया। और वहीं चांदी के अंदर चार सौ अड़सठ रुपए प्रति किलोग्राम की गिरावट आई और उसके बाद अभी चांदी का रेट चल रहा है, वो भी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। और साथ ही अगला अपडेट आज के petrol डीजल के रेट्स को लेकर देख पा रहे होंगे, लगातार दूसरे दिन कोई भी बदलाव नहीं हुआ, यानी कि जो रेट्स कल चल रहे थे वही आज चल रहे हैं। वही बात करें दोस्तों आज के मौसम समाचार की, weather news अपडेट के तहत देख पा रहे होंगे अगले चौबीस घंटों के दौरान बदलेगा राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली एन सी आर का मौसम, बारिश होगी और ओले गिरने के भी अनुमान जताए जा रहे हैं। पश्चिमी विक्षोभ के असर से राजधानी के अंदर एक बार फिर से मौसम बदलने जा रहा है और मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक अगले चौबीस घंटों के दौरान राजधानी में बारिश होने के साथ साथ ओले भी गिर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों संपूर्ण भारत के अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों के मौसम पूर्वानुमान की बात करें तो देख पा रहे होंगे मध्य भारत में भी एक बार फिर से मौसम सक्रिय हो चुका है और इसके चलते दक्षिण पूर्वी मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र के कुछ भागों में बारिश शुरू हो चुकी है और अगले तीन दिन तक वर्षा के अनुमान भी जताए जा रहे हैं। इसके अलावा भी और एक अपडेट देख पा रहे होंगे संपूर्ण भारत के मौसम पूर्वानुमान के तहत कि अगले चौबीस घंटों के दौरान जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के अंदर एक दो जगहों पर हल्की बारिश होने की संभावना है। इसके अलावा पूर्वी असम, अरुणाचल प्रदेश में वर्षा की गतिविधियां मामूली रूप से बढ़ सकती हैं और साथ ही छत्तीसगढ़, दक्षिण पूर्वी और पूर्वी मध्य प्रदेश में गरज के साथ बारिश होने की संभावना है। और इसी के साथ ही दोस्तों ये आज की बड़ी खबरें मुख्य समाचार का वीडियो फिनिश होता है। और हाँ, साथ ही आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएगा कि आप कौन से राज्य में रहते हैं, ताकि पर्टिकुलर हम आपके राज्य के समाचार और राज्य सरकार की तरफ से कोई स्कीम वगैरह अपडेट होगा तो तुरंत आप तक पहुंचा पाएंगे। और साथ ही अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, अच्छा नहीं लगा तो डिसलाइक कीजिए, शेयर जरूर करना अपने दोस्तों के साथ ताकि इन्फॉर्मेशन उन तक भी पहुंच पाए। और अगर आप चाहते हैं कि आपको रोजाना इसी तरह के काम के अपडेट्स मिलते रहे तो D L S news channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।